Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, प्रीवियस ईयर में जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं physical education competitive exams TGT, PGT, KVS, NVS, CLT से, उन सभी क्वेश्चंस को टॉपिक वाइज आपके समक्ष प्रस्तुत कर रही हूँ। दोस्तों, यह सीरीज नंबर 57 है। दोस्तों, यदि आप इन सभी एग्जाम्स का प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियोज सिलेबस के अकॉर्डिंग है। उन सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपनी प्रिपरेशन को बेहतरीन कर सकते हैं। तो दोस्तों, चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की तरफ। दोस्तों, फर्स्ट क्वेश्चन है, जे ई पार्क ने स्वास्थ्य शिक्षा के निम्न में से कौन से उद्देश्य नहीं सुझाए हैं? तो दोस्तों, इसमें कार्य के लिए परामर्श, व्यक्तियों को अभिप्रेरित करना, व्यक्तियों को सूचित करना, इन तीनों सुझावों को स्वास्थ्य शिक्षा के उद्देश्य के रूप में जे ई पार्क ने सुझाया है। और ऑप्शन नंबर ए वांछनीय स्वास्थ्य अभिवृद्धि का विकास इन्होंने नहीं सुझाया है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा शारीरिक शिक्षा का उद्देश्य क्लार्क ने नहीं प्रस्तावित किया है? तो दोस्तों, यदि उन्होंने क्या उद्देश्य प्रस्तावित किया है ये याद रहेगा तो कौन सा नहीं प्रस्तावित किया है वो आपको ऑटोमेटिक याद हो जाएगा, ऑटोमेटिक आप छांट लेंगे। तो दोस्तों, सबसे पहले हम जानते हैं कि क्लार्क ने शारीरिक शिक्षा के उद्देश्य क्या प्रस्तावित किए हैं। इन्होंने शारीरिक दक्षता, सामाजिक क्षमता, सांस्कृतिक विकास को शारीरिक शिक्षा का उद्देश्य में प्रस्तावित किया है, बट यहाँ पे तंत्रिका पेशी तालमेल को प्रस्तावित नहीं किया है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शारीरिक शिक्षा उन सभी अनुभवों का जोड़ है जो कि एक व्यक्ति में क्रियात्मक कार्यों से आते हैं। यह किसने कहा है? तो इसको कहा है डेलबर्ट ऑबर ट्यूफर ने। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों, जितने भी शारीरिक शिक्षा से रिलेटेड वेरी इंपॉर्टेंट डिफिनेशंस हैं उन सबको एक वीडियो में मैंने इस ढंग से बताया है कि एक बार आप देख लेंगे तो कभी नहीं भूलेंगे। तो उस वीडियो को आप चैनल के Playlist में जाकर के शारीरिक शिक्षा के उद्देश्य में एंड शारीरिक शिक्षा की परिभाषा वाले वीडियोज को देख सकते हैं। तो दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, संपूर्ण परिस्थिति का संगठन ही सीखना है, यह परिभाषा दी है। तो दोस्तों, इस परिभाषा को दिया है कोहलर ने।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीखने के अंतर्दृष्टि सिद्धांत के प्रतिपादक कोहलर ने अपना प्रयोग किस जानवर पर किया था? जैसा कि आप सबको पता है, बंदर एवं चिंपैंजी नामक बंदर पर किया था, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। और सीखने के अंतर्दृष्टि सिद्धांत को किसने प्रतिपादित किया था? तो कोहलर ने, ठीक है, इसको भी आपको ध्यान में रखना है। तो दोस्तों क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अधिगम के अंतर्दृष्टि सिद्धांत का प्रतिपादन किया था, तो किसने किया था? कोहलर ने, ठीक है। इन्होंने अपने प्रयोग बंदर एवं चिंपैंजी पर किए थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जन्मजात प्रेरक नहीं है। चार ऑप्शन दिया हुआ है, भूख, प्यास, आदत, नींद। इसमें से कौन जन्मजात प्रेरक नहीं है? तो सबसे पहले आप ये खोजिए कि इसमें जन्मजात प्रेरक कौन है। जैसे कि भूख, प्यास, नींद, ये तीनों आपका मूल प्रवृत्ति यानी कि जन्मजात प्रेरक है, जबकि आदत ये आप जन्म के बाद अपनी हैबिट द्वारा बनाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी आदत जो है वो मूल जन्म जन्मजात प्रेरक नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यक्तियों के शरीर की किस्म या काय काय किस्म को किसने तीन श्रेणियों अर्थात एंडोमोर्फ, मेसोमोर्फ एंड एक्टोमोर्फ में वर्गीकृत किया है? जैसा कि इसको भी आप सबको पता है, डब्ल्यू एच सेल्डन ने पर्सनालिटी को तीन भागों में एंडो, मीसो एंड एक्टोमोर्फ में वर्गीकृत किया है। एंडोमोर्फिक का मतलब होता है कि गोल शरीर, मोटा मुलायम शरीर वाला, बहुत खाने की प्रवृत्ति वाला, ठीक है। मेसोमोर्फिक का होता है कि पूर्ण विकसित मसल्स टाइप का मजबूत इंसान, एथलेटिक शरीर जिसे कहते हैं। और एक्टोमॉर्फिक का मतलब होता है कमजोर शरीर वाला, शरीर का गठन नरम और लचीला होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शेल्डन द्वारा दिया गया वर्गीकरण कौन सा है? तो कौन सा है दोस्तों? Endomorphic, mesomorphic, ectomorphic. Option number C यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेसोमॉर्फिक की विशेषता होती है। तो दोस्तों मेसोमॉर्फिक की क्या विशेषता होती है? यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, गर्दन मजबूत और लंबी होती है। दोस्तों मेसोमॉर्फिक में आपका दृढ़ मांसपेशियां, मजबूत शरीर शब्द आएगा, ठीक है। और जबकि एंडोमॉर्फिक में क्या होगा? गोल शरीर, वसायुक्त शरीर, मोटा शरीर, ठीक है, ये शब्द आएगा। एंड एक्टोमॉर्फिक में आपका पतला दुबला शरीर ये आएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शेल्डन के शारीरिक वर्गीकरण में मेसोमोर्फ का तात्पर्य है। तो दोस्तों यहाँ पे मेसोमोर्फ का तात्पर्य है एथलेटिक टाइप का शरीर, ठीक है, एथलेटिक। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, रीढ़ की हड्डी में पार्श्व विचलन को किसके माध्यम से मापा जाता है दोस्तों? तो सबसे पहले आप जानिए कि रीढ़ की हड्डी के पार्श्व विचलन यानी कि लेटरल डिविएशन को कहते क्या हैं। तो पार्श्व रीढ़ की हड्डी के पार्श्व विचलन यानी लेटरल डिविएशन यानी कि रीढ़ की हड्डियों का शरीर के दाईं और बाईं ओर झुक जाता है या मुड़ जाता है, उसको स्कोलियोसिस बोला जाता है। तो इसको किसके माध्यम से मापा जाता है दोस्तों? यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी स्कोलियोमीटर सही हो जाएगा, ठीक है। स्कोलियोसिस को किससे मापा जाता है? स्कोलियोमीटर से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक एक्टोमोर्फ व्यक्ति के पास होता है। तो दोस्तों अभी मैं बताई हूँ एक्टोमोर्फ का विशेषता क्या है, पतला दुबला शरीर। यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, पतला और स्लेंडर फ्रेम का शरीर, ठीक है, पतला स्प्लेंडर यानी कि थिन एंड सिलेंडर फ्रेम का, ठीक है, सिलेंडर फ्रेम, फ्रेम का बॉडी होता है। नेक्स्ट है, एंडोमोर्फ की विशेषता क्या है? तो दोस्तों एंडोमोर्फ की क्या विशेषता है? इसमें शिथिल एवं वसा, ठीक है, शिथिल एवं वसा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसका संदर्भ एस्थेटिक बॉडी टाइप से है? एस्थेनिक, एस्थेनिक बॉडी टाइप से है। तो दोस्तों जैसे कि क्रिस्टमर ने तीन बॉडी टाइप बताए हैं, पिकनिक, एथलेटिक, एस्थेटिक। पिकनिक का मतलब होता है मोटा गोलकाय शरीर, और एथलेटिक का मतलब होता है मजबूत मांसपेशी युक्त शरीर, एंड एस्थेनिक का मतलब होता है पतला और छिछले शरीर वाला, छाती वाला शरीर। यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों जैसा कि क्रिस्टमर ने बॉडी टाइप्स को बताया है पिकनिक, एथलेटिक, एस्थेनिक, और सेल्डन ने बताया है एंडोमॉर्फिक, मेसोमॉर्फिक एंड एक्टोमॉर्फिक। तो दोस्तों जो विशेषता क्रेस्मर के पिकनिक का है वही विशेषता सेल्डन के एंडोमॉर्फिक का है, और जो विशेषता क्रेस्मर के एथलेटिक का है वही विशेषता सेल्डन के मेसोमॉर्फिक का है, और जो विशेषता क्रेस्मर के एस्थेटिक का है, एस्थेनिक का है, वही विशेषता सेल्डन के एक्टोमॉर्फ का है। तो दोस्तों जब इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछेगा तो कंफ्यूज मत होइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पिकनिक शरीर का एक प्रकार है जिसने, जिसे किसने वर्गीकृत किया है? तो दोस्तों जैसा कि पिकनिक, एथलेटिक, एस्थेनिक इन तीनों को क्रेस्मर ने किया है और एंडोमॉर्फिक, मेसोमॉर्फिक, एक्टोमॉर्फिक को सेल्डन ने किया है। तो यहाँ पे क्या पूछा है, पिकनिक शरीर का एक प्रकार है जिसे किसने वर्गीकृत किया है? तो क्रेस्मर ने, ठीक है, क्रेस्मर ने।
तो जर्मन मनोवैज्ञानिक अर्नेस्ट क्रेस्टमैन ने व्यक्तियों के स्वभाव और भौतिक बनावट के आधार पर मनुष्य को यानी व्यक्तियों का वर्गीकरण किया था। इनके अनुसार पिकनिक व्यक्तित्व वाले या बहिर्मुखी होते हैं एवं कद छोटे होते हैं, गोल मटोल शारीरिक आकृति वाले होते हैं, गोल मटोल शारीरिक आकृति वाले होते हैं पिकनिक वाले, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, लीन मास तथा फैट मास के संदर्भ में शरीर का मेकअप है। दोस्तों बॉडी टाइप दो प्रकार का होता है, lean body mass and fat body mass. एक दुबला पतला शरीर, एक मोटा शरीर। तो दोस्तों यह किसके अंतर्गत आता है? यह शारीरिक संरचना के अंतर्गत आता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शारीरिक बनावट सूचक है किसका? चरित्र का, कि स्वास्थ्य का, कि व्यक्तित्व का, कि शारीरिक योग्यता का? तो दोस्तों शारीरिक बनावट से हम उसकी पर्सनालिटी को ऑब्जर्व करते हैं। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। यह हमारी व्यक्तित्व को सूचित करती है, पर्सनालिटी को सूचित करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन खेल मनोवैज्ञानिक के लिए नैतिक दिशा निर्देशों की मांग नहीं है? तो दोस्तों यहाँ पे सक्षमता, ईमानदारी, व्यावसायिक तथा वैज्ञानिक उत्तरदायित्व, ये तीनों के तीनों खेल मनोवैज्ञानिकों के लिए नैतिक दिशा निर्देशों की मांग है। बट खेल मनोविज्ञान में स्नातकोत्तर की उपाधि ये नहीं है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी टेस्ट के चयन के लिए क्या मानदंड आवश्यक है? तो दोस्तों इस पर मैं वीडियो बना चुकी हूँ, टेस्ट एंड मेजरमेंट्स के Playlist में जाकर के इस वीडियो को आप देख सकते हैं कि किसी टेस्ट के चयन के लिए क्या-क्या मानदंड होते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन दिया है वैज्ञानिक प्रमाणिकता, प्रशासनिक दृष्टिकोण से उपयुक्त हो, शैक्षणिक प्रयोग हो। तो दोस्तों यह तीनों ही आपके टेस्ट के चयन के लिए मानदंड आवश्यक होता है। यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा दोस्तों। एंड दोस्तों इन तीनों के बारे में मैंने डिटेल में टेस्ट एंड मेजरमेंट की Playlist में जाकर के आप इस वीडियो को देख सकते हैं, जिसमें मैंने डिटेल में बताया है इसके बारे में। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, 11 से 14 वर्ष की आयु विकास एवं वर्धन की होती है, जिसे कहते हैं। तो दोस्तों 11 से 14 वर्ष की आयु विकास एवं वर्धन की होती है, इसे क्या कहते हैं दोस्तों? इसको कहते हैं एडोलेसेंस, यानी कि किशोरावस्था की बढ़ी, बढ़ी हुई अवधि है तथा सामाजिक दृष्टि से यह आश्रित बचपन से स्वतंत्र वयस, वयस्कता के बीच अंतराल है। प्रायः यह अवधि विकास एवं वर्धन की होती है। लड़कियों में 10 से 14 वर्ष के बीच और लड़कों में 11 से 15 वर्ष के बीच होती है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वृद्धि एवं विकास की 12 से 18 वर्ष की अवधि को कहते हैं। तो 12 से 18 वर्ष की अवधि को भी किशोरावस्था कहते हैं दोस्तों। यह बचपन एवं वयस्क होने के बीच के अंतराल को किशोरावस्था कहते हैं।
इस अवधि की शुरुआत व अंत तय कर पाना मुश्किल है। यह अवधि तेरह से चौदह से शुरू होकर अठारह उन्नीस वर्ष के दौरान होती है। मनोवैज्ञानिक दृष्टिकोण से यह अवधि बाल्यकाल की बढ़ी हुई अवधि है। यह सामाजिक दृष्टि से यह आश्रित बचपन से स्वतंत्र वयस्क का अंतराल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खिलाड़ियों के बीच फ्रस्ट्रेशन का कारण क्या है? फ्रस्ट्रेशन यानी कि दोस्तों निराशा, कुंठा आदि, ये सब फ्रस्ट्रेशन खिलाड़ियों के बीच का कारण क्या है? तो दोस्तों यहाँ पे आकांक्षा और योग्यता के स्तर के बीच तालमेल न बैठ पाना ऑप्शन नंबर बी आपका फ्रस्ट्रेशन का कारण है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भाव प्रबोधन यानी कि एराउजल को किस प्रकार परिभाषित किया गया है? तो दोस्तों भाव प्रबोधन यानी कि एराउजल को कार्य करने के लिए तैयारी की भिन्न भिन्न कोटि के रूप में वर्णन किया गया है, परिभाषित किया गया है। यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों शरीर क्रियात्मक स्तर पर दबाव संबंधी व्यवहारों को भाव प्रबोधन महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आचरण विज्ञान एवं मानसिक प्रक्रिया जानी जाती है। तो आचरण विज्ञान एवं मानसिक प्रक्रिया कैसे जानी जाती है दोस्तों? यह मनोविज्ञान के रूप में जानी जाती है। मानसिक प्रक्रिया यानी कि मेंटल प्रोसेस एवं व्यवहार या आचरण यानी बिहेवियर का वैज्ञानिक अध्ययन मनोविज्ञान कहलाता है। मनोविज्ञान शब्द अंग्रेजी भाषा के सोशियोलॉजी शब्द का हिंदी रूप है। सोशियोलॉजी शब्द यूनानी भाषा के साइक और लोगस दो शब्दों से मिलकर बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसने मनोविज्ञान को परिभाषित करते हुए कहा है कि मानव के व्यवहार तथा संबंधों का अध्ययन करना मनोविज्ञान है? तो दोस्तों इस परिभाषा को दिया है क्रो एम क्रो ने कि मानव के व्यवहार तथा संबंधों का अध्ययन करना ही मनोविज्ञान है। यह परिभाषा वेरी इंपॉर्टेंट है कि मानव के व्यवहार तथा संबंधों का अध्ययन करना मनोविज्ञान है। क्रो एम क्रो ने इस परिभाषा को दिया है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मनोविज्ञान अध्ययन है। तो मनोविज्ञान किसका अध्ययन है दोस्तों? मानव व्यवहार का। किसका अध्ययन है मनोविज्ञान? मानव व्यवहार का। दोस्तों क्वेश्चन कई प्रकार से पूछा है कि मनोविज्ञान किसका अध्ययन है, मनोविज्ञान के अंतर्गत किसका अध्ययन किया जाता है। तो दोस्तों ये भी क्वेश्चन पूछा है कि आधुनिक मनोविज्ञान निम्नलिखित में से किसका अध्ययन करता है? तो यह किसका अध्ययन करता है? व्यवहार का। यह क्वेश्चन पूछा है यूपीएलटी ग्रेड 2018 में। ठीक है, दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से किसने अचानक श्रेष्ठ अनुकूलन की प्रक्रिया का पता लगाकर इसकी व्याख्या की है? तो दोस्तों यह option number B Ivan Pavlov ने। दोस्तों इवान पावलोव ने अचानक श्रेष्ठ अनुकूलन या क्लासिकली क्लासिकी अनुबंधन यानी क्लासिकल कंडीशनिंग की प्रक्रिया का पता लगाकर इसकी व्याख्या की। इनके प्रयोग में घंटी की आवाज एक तटस्थ उद्दीपन तथा भोजन एक स्वाभाविक उद्दीपन को साथ साथ कुछ प्रयास तक देने पर कुत्ता मात्र घंटी की आवाज पर लार का स्राव करना सीख गया था। पावलोव के क्लासिकल अनुबंधन को मनोवैज्ञानिकों ने टाइप एस अनुबंधन भी कहा है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आई होप कि दोस्तों आपको सभी क्वेश्चंस समझ में आए होंगे। ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए एंड दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी किया कीजिए। दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।